हम लोग आगे स्टार्ट करते हैं कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी में। आज हम लोग कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी से रिलेटेड जो मैकेनिज्म के रिएक्शंस हैं वो देखेंगे। और सबसे पहले मैं लास्ट क्लास में जो तीन क्वेश्चंस दिए थे कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी से रिलेटेड, उनका मैं आंसर बोल देता हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन अपने पास था the correct order of stability of the following carbocations. ये तीन कार्बोकेटाइन थे अपने पास, इनकी स्टेबिलिटी का ऑर्डर बोलना था। Uh, बहुत ही सिंपल था, मैक्सिमम लोगों ने करेक्ट बोला है। इस कार्बोकेटाइन के पास देखो पास में ऑक्सीजन है, उसके पास लोन पेयर है, वो लोन पेयर दे करके क्या कर देगा, ये लोन पेयर देगा तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा, तो सबसे ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा सी, क्योंकि यहाँ ऑक्टेट कंप्लीट हो जा रहा है वो भी लोन पेयर के मिलने से, तो सी सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा। या तो आंसर होगा टू या फिर होगा फोर। ए और बी में ए के पास एच सी हाइपर कंजुगेशन है और ऑक्सीजन खींच रहा होगा, दूर है। एच सी हाइपर कंजुगेशन कितने हैं, थ्री थ्री सिक्स और टू एट। लेकिन बी वाले में यहाँ पे कोई रेजोनेंस है क्या, ए में नहीं। बी वाले में देखो एच सी हाइपर कंजुगेशन है सिक्स, साथ में ये प्लस चार्ज पाई बॉन्ड के साथ रेजोनेंस भी कर रहा होगा। इन जनरल रेजोनेंस वाले इफेक्ट डोमिनेटिंग होते हैं, तो यहाँ पे लोन पेयर से रेजोनेंस हुआ वो सबसे अच्छा है, यहाँ पे पाई बॉन्ड से रेजोनेंस हो रहा है तो वो यहाँ पे तो रेजोनेंस ही नहीं था, उससे तो अच्छा ही है, तो सी सबसे ज़्यादा, फिर बी फिर ए, तो आंसर हो गया अपना सेकेंड। अगर हम लोग सेकेंड वाले क्वेश्चन में देखते हैं, सेकेंड में अपने से क्या पूछा गया था, वही सेम हमें स्टेबिलिटी का ऑर्डर लिखना था। टर्सरी ब्यूटाइल कार्बोकेटाइन इन सब में सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा, हमने सीखा था बेंजाइल कार्बोकेटाइन से भी थोड़े से ज़्यादा स्टेबल होते हैं टर्सरी ब्यूटाइल, तो ए सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा, या तो आंसर होगा फर्स्ट या तो आंसर होगा सेकेंड। और उसके बाद कौन आएगा, डी, अभी भी कंपटीशन पूरा बना है ये, इन दोनों में कौन ज़्यादा स्टेबल होगा, सी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इसके पास एच सी हाइपर कंजुगेशन है और ये स्टेबल रहेंगे। यहाँ पे तुमने डबली बॉन्डेड कार्बन के पास साइकिल में प्लस चार्ज रख दिया है, वो एग्जिस्ट नहीं करते, वो साइकिल ही ब्रेक हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाता है अपने पास, सबसे ज़्यादा स्टेबल ए, फिर डी, फिर सी, फिर बी, आंसर क्या हो जाएगा सेकेंड। और थर्ड वाले क्वेश्चन में आ, यहाँ पे प्लस चार्ज है, देखो रिंग लगा है, रिंग लगा है, रिंग लगा है। मैक्सिमम लोगों को उनको इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम था, ध्यान से देख लो एक बार। देखो सब में जहाँ पे प्लस चार्ज है वो रेजोनेंस करके कहाँ जाएगा, ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे, सब जगह पे। अगर वो ऑर्थो पैरा पे जाएगा, यहाँ पर भी ऑर्थो पैरा में जाएंगे, यहाँ पर भी ऑर्थो पैरा में जाएगा और इधर भी। अगर हम लोग ध्यान से देखें तो ए में और सी में क्या हो रहा है, जब वो पैरा पे जाएगा उसे लोन पेयर मिल जाएगा, जब ये ऑर्थो पे जाएगा तो लोन पेयर मिल जाएगा। मतलब ए और सी में तो एक्स्ट्रा रेजोनेंस होगा, लोन पेयर से रेजोनेंस होगा, तो ए और सी तो सबसे ज़्यादा स्टेबल होंगे, बी सबसे कम। बी मतलब ऑप्शन में उसे सेकेंड बोला गया है, तो ये सबसे कम स्टेबल होगा।
या तो आंसर फर्स्ट होगा या तो थर्ड होगा। और वन और थ्री में मतलब ए और सी में कौन ज़्यादा स्टेबल रहेगा, <clears throat> इसी में ही लोगों को कन्फ्यूजन था कौन ज़्यादा स्टेबल रहेगा। बोलेंगे यहाँ पर भी लोन पेयर मिल रहा है प्लस चार्ज को, यहाँ भी लोन पेयर मिल रहा है प्लस चार्ज को, तो तो ऑक्सीजन का दूसरा काम देखो खींचने वाला, इलेक्ट्रॉन खींचता है वो अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट करता है, और इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट करता है तो स्टेबिलिटी कम करता है। इस वजह से जो ये वाला है यहाँ पे तो ऑक्सीजन दूर है मेन कार्बोकेटाइन से, तो कम खींच पाएगा, ये बहुत पास में है उससे तो ज़्यादा खींचेगा, तो ये कम स्टेबल होगा, ये ज़्यादा। मान लो अगर दोनों जगह पे लोन पेयर नहीं देता केवल खींचता, तो यहाँ ज़्यादा खींच लेता, ये अनस्टेबल करता, ये स्टेबल। इसी वजह से सी थोड़ा ज़्यादा स्टेबल होगा, फिर ए फिर बी। ठीक, आंसर क्या हो जाएगा, सबसे ज़्यादा थ्री फिर वन फिर टू, आंसर हो जाता फर्स्ट पार्ट। ठीक, चलिए आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं इधर और सीखेंगे क्या इधर कार्बोकेटाइन में ही जो हम लोगों ने ring ring expansion, rearrangement, stability ये सब कंपेयर किया, उसी का यूज़ करेंगे और आगे चलेंगे। ठीक, चलो तो पहले हम लोग सीखने चल रहे हैं reaction of alkene with H C L, H B R, H I। ठीक, कभी कभी हो सकता है यहाँ वो solvent C C L four दे दें या कोई और, उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। क्या होगा, हमारे पास कोई एल्कीन होगा, उसकी रिएक्शन मान लो उसने दे दिया एच सी एल से कराओ, क्या होगा, एच सी एल के पास क्या है, एच सी एल अच्छा एसिड है, उसके पास H plus होगा। H plus क्या है, H plus है इलेक्ट्रोफाइल। इलेक्ट्रोफाइल मतलब H plus के पास तो भगवान ने H को एक ही इलेक्ट्रॉन दिए, प्लस आए तो जीरो इलेक्ट्रॉन हो गए, तो तो वो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना चाहेगा। अगर इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना चाहेगा तो वो क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है। इसका तो इसके पास तो जीरो इलेक्ट्रॉन है, तो वो क्या करेगा, जो एल्कीन के बीच में पाई बॉन्ड है ना, जो यहाँ पाई बॉन्ड है कार्बन कार्बन के बीच में पाई बॉन्ड है, मतलब पाई इलेक्ट्रॉन है, पाई इलेक्ट्रॉन वीक होते हैं, वो दूसरे के पास चले जा सकते हैं, तो ये प्लस चार्ज उस पाई इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, इसकी वजह से पाई बॉन्ड किसी तरफ शिफ्ट होगा। किस तरफ शिफ्ट होगा हमें पता नहीं है। आ, मतलब ऐसा देखो कि इधर भी H C hyper conjugation same है, इधर भी सेम है। अगर डिफरेंट होता तो हम जानते थे जिधर कम एच सी हाइपर कंजुगेशन होता होगा उधर शिफ्ट हो जाएगा। तो अभी चाहे जिधर शिफ्ट करा दो, इधर प्लस इधर माइनस आ जाएगा, जहां माइनस आएगा उसके साथ कौन लग जाएगा, H plus. तो ये क्या हुआ, ये इलेक्ट्रोफाइल जैसा काम कर रहा है, इसको बोलेंगे हम लोग अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल। ठीक, अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल, वो एल्कीन में जाकर के अटैक किया, एल्कीन का पाई बॉन्ड तोड़ करके ऐड हो गया। अब बना क्या, ये प्लस चार्ज, ये बना कार्बोकेटाइन। इसीलिए ये सब नहीं सीख रहे थे, पहले हम लोगों ने कार्बोकेटाइन के बारे में सीखा। अब जो कार्बोकेटाइन बना वो अब यहीं पे ही हम लोग कसम खाएंगे, जिस भी मैकेनिज्म में अगर कार्बोकेटाइन बना तो अगर रीअरेंजमेंट पॉसिबल है तो रीअरेंजमेंट कराएंगे, और अपना टारगेट हमेशा रहेगा मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन बनाना। क्या बनाना रहेगा हमेशा? मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन, हमेशा ही मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन पे टारगेट करेंगे। तो चलो ये कार्बोकेटाइन है, अच्छा ये तो हमारे पास ऐसे है सी एच थ्री, उसी को मैं लिख रहा सी एच टू प्लस। यहाँ पे रीअरेंजमेंट कराने से कोई फ़ायदा नहीं है, तो ये ऐसा ही रहेगा। अब ये ऐसा ही रहेगा तो यही हो गया अपना मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन। इसके बाद क्या करेंगे हम, इसके बाद अगर ये कार्बोकेटाइन बन गया, अब इसके पास देखो H plus तो आके ऐड हो गया था, वहाँ पे फ्री हुआ होगा C L minus, carbocation जो बना वो मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन में कन्वर्ट होगा, उसके बाद C L minus आके ऐड हो जाएगा, आकर के C L यहाँ पे ऐड हो गया, ये मिल गया अपने को प्रोडक्ट। अच्छा, तो इस पूरी मैकेनिज्म को नाम क्या देंगे? देखो H plus और C L minus दोनों ही जा करके वहाँ पे ऐड हो गए, इसलिए बोलते हैं एडिशन रिएक्शन। और किसका एडिशन? इलेक्ट्रोफाइल का, इसलिए बोलते हैं electrophilic electrophilic addition reaction, electrophilic addition reaction via carbocation mechanism. देखो बीच में कार्बोकेटाइन बना तब जाकर के प्रोडक्ट मिला। ठीक, जैसे हमें दे देता ये C H three C H double bond C H two, और इसकी रिएक्शन हम लोग कराना चाहते हैं एच सी एल। देखो मैं अक्सर एच सी एल लिख रहा, इसका ये मतलब नहीं कि एच सी एल के साथ ही ऐसा होगा, H C L, H B R, H I तीनों के साथ ऐसे ही होगा। अब यहाँ पर भी पाई बॉन्ड किधर शिफ्ट होगा, इधर एच सी हाइपर कंजुगेशन है उसकी वजह से पाई बॉन्ड कम एच सी हाइपर, इधर तो एच सी हाइपर कंजुगेशन है ही नहीं, इधर प्लस इधर माइनस। तो अगर हम लोग स्टेप वन लिखेंगे तो इलेक्ट्रोफाइल का अटैक होगा उसमें, यहाँ पे प्लस यहाँ पे माइनस, जो H plus है वो कहाँ लग जाएगा, इस माइनस के साथ, इसी को बोलेंगे electrophilic addition reaction. Electrophile add हो गया, सी एच टू के साथ H add हो जाएगा, बीच में आ जाएगा प्लस। कार्बोकेटाइन बन रहा है, कार्बोकेटाइन का बनना ही स्लो स्टेप रहता है, इसलिए इसको बोल देते हैं रेट डिटरमाइनिंग स्टेप। ठीक, अब ये जो कार्बोकेटाइन बना देखो क्या ये ऐसे ही स्टेबल है, C H three C H C H three, ये कार्बोकेटाइन रीअरेंज होगा क्या? नहीं, ये टर्मिनल पे तो जाएगा नहीं, तो ये कार्बोकेटाइन ऐसे ही सही है। तो यही हो गया अपना मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन। अब इसी में कौन आके लग जाएगा, सी एल माइनस। अगर रीअरेंजमेंट हो सकता तो तो रीअरेंजमेंट कराते, ये बन जाएगा C H three C H C L C H three. ये था अपना स्टेप वन। ये वाला स्टेप फास्ट होता है, कार्बोकेटाइन बने उसको सी एल माइनस, उसको लोन पेयर चाहिए होता है, वो लोन पेयर ले लेगा सी एल माइनस से, बना देगा ये क्या, आइसो, याद करो C H three C H C H three, इसको बोल देते हैं आइसो, तीन ही कार्बन है तो प्रोपाइल, क्या बोल दोगे, iso propyl chloride, iso propyl chloride. अगर हमें वो ऐसे दे देता मान लो ऐसे दे देता हूँ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। H C L C C L four के साथ क्या होता, हम बोलते फिर वही किधर जाएगा पाई बॉन्ड, उधर एच सी हाइपर कंजुगेशन है ही नहीं, इधर एक एच सी हाइपर कंजुगेशन है तो पाई बॉन्ड उधर शिफ्ट होगा। तो जब तुम पहला स्टेप देखोगे बीच इधर क्या आ जाएगा प्लस, उधर क्या जाएगा माइनस, माइनस पे कौन लग जाएगा एच प्लस ऐड हो जाएगा, इधर प्लस इधर माइनस, माइनस पे एच प्लस ऐड हो जाएगा और हमें मिलेगा ये, यहाँ पे आ जाएगा कार्बोकेटाइन। अब ये कार्बोकेटाइन देखो क्या मोस्ट स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन में है या रीअरेंज होगा, ये टर्मिनल पे जाएगा क्या उधर, नहीं, इधर जा सकता है, हाँ देखो इधर एक एच होगा, वो एच इधर चला आएगा और ये वहाँ शिफ्ट हो जाएगा। अभी इसके पास एच सी हाइपर कंजुगेशन कितने हैं देखो फोर, थ्री वहाँ वन यहाँ। अगर वो रीअरेंज होकर के यहाँ चला आए तो, यहाँ चला आए तो, अब देखो इसके पास एच सी हाइपर कंजुगेशन कितने हो गए थ्री थ्री सिक्स, दिख रहा है इसके पास एच सी हाइपर कंजुगेशन देखो सी एच थ्री थ्री, इधर भी थ्री और ये टू, टोटल कितने हो गए three three six two eight. तो एच सी हाइपर कंजुगेशन बढ़ गया, रीअरेंज हो जाएगा फिर वो कार्बोकेटाइन, स्टेबिलिटी बढ़ा लिया। अब ये यहाँ से कहीं जाएगा क्या, उधर तो जाएगा ही नहीं, यही हो गया मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन। अब क्या होगा, अब इसमें सी एल माइनस ऐड हो जाएगा जो बाहर निकला था, यहाँ सी एल माइनस ऐड हो जाएंगे, बन जाएगा ये electrophilic addition reaction via carbocation mechanism. इसी वजह से अगर कार्बोकेटाइन बना, अगर वो रीअरेंज हो सकता है तो रीअरेंज कराएंगे और उसके बाद प्रोडक्ट बनाएंगे। अपना फाइनल प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, यहाँ पे लोग जय माता दी से प्रोडक्ट नहीं लिख सकते, मतलब तुम डायरेक्ट ऐसे नहीं कर सकते, पाई बॉन्ड उधर गया प्लस इधर माइनस इधर, तुमने माइनस पे एच लगा दिया प्लस पे सी एल लगा दिया, फिर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा प्रोडक्ट, ये मिलेगा मेजर प्रोडक्ट।